सूचना जो अभी आप सुनेंगे वो अफसरों के केवल संक्षिप्ट परिचा के लिए दी कई हैं जो इस्वियापार के माध्यम से उपलब्ध हैं आपको इस व्यक्ति से मिलने वो अधित जानकारी मांगने के लिए प्रोज सहे किया जाता है जिसने आपको ये सामगरी उध अभार दी है इस कारिक्रम के रिकार्डिंग सिधी सेमिनार से हुई है इसलिए ध्वनी की एक समान स्पष्टता की गारंटी नहीं वी जा सकती अभी अभी जो संदेश आप सुनने वाले हैं उसे अर्ल नाइटिंगल ने 1956 में लिखा था और रिकार्ड किया था दरसल ये संदेश उस सवाल का जवाब है जिससे वे अपनी नौ वर्ष की उम्र से ही लगातार ढूंटते रहे थे अर्ल नाइटिंगल का जन्म आर्थिक मंदी के दौर में हुआ था चुकि वे बहुत ही ज्यादा गरीब थे इसलिए बचपन में बस एक ही सवाल अर्ल के मन में घुमरता रहता कि क्यों कुछ लोगों का जन्म सिर्फ ऐश औ आराम भोगने के लिए होता है जबकि अन्ने लोग उसके अपने परिवार के ही तरह जिन्दगी भर बस जीवित रहने के लिए जूचते रहते हैं जब बड़े बुजर्गों से उसे अपने सवाल का जवाब नहीं मिला तो उसने जो कुछ मिल जाए पढ़ना शुरू कर दिया ये सोच कर कि शायद कहीं इन में उसकी सवाल का जवाब छिपा हो कई साल गुजर गए और जब अर्ल 35 वर्ष का था तो उसने ये संदेश लिखा और इसे रिकॉर्ड करवाया एक शनिवार की सुबर उसकी अनुपस्थती में सेल्समैनों के एक छोटे समों के बीच उसका रिकॉर्डिट संदेश सुनवाया गया जब अर्ल लोट कर वापस आया तो उसे मालुम हुआ कि उसकी संदेश का उन लोगों पर ऐसा जादु भरा असर हुआ है कि वे अपने परिवार और अपने दोस्तों के लिए उस रिकॉर्डिंग की कौपी चाहते हैं इस भारी फर्माईश को पूरी करने के लिए अर्ल ने कोलंबिया रिकॉर्ड से बाद की और अपने रिकॉर्ड की कई प्रतियां बनवाई अर्ल के आश्चरे का ठिकाना नहीं रहा जब बिना किसी विग्यापन, प्रचार या मार्केटिंग के बहुत ही थोड़े समय में उस संदेश की 10 लाख प्रतियां बिग गई अर्ल को स्वर्ण रिकॉर्ड मिला अपने संदेश को अर्ल ने नाम दिया था सर्वाथिक आश्चरेजनत रहस्यर और ये इकलौती रिकॉर्डिंग वो नन्हे से पौध थे जिस पर व्यक्तिकत विकास का एक व्यापक उद्योग पनपा और इस्थापित हुआ और चोकि अर्ल ने सर्वाथिक आश्चरेजनत रहस्यर का सच्चा अर्थ धोंड निकाला था जिससे किसी के जीवन की उपलब्धिया निर्धारित होती हैं वे स्वयम भी अपनी घोर निर्धनता से उपर उठकर घर-घर का एक जाना पहचाना नाम बन गये दूर दरास के देशों में उनकी ख्याती फैली उनका दैनिक रेडियो कारिक्रम हमारी बदलती दुनिया का सबसे बड़ा प्रायोजन वाला रेडियो प्रियोग्राम बन गया जिससे देश विदेश में सुना जाने लगा मैं डाइना नाइटेंगिल हूँ, 1989 में अपने पती के म्रत्यों के बाद से मैं लगातार कोशिश करती रही कि दुनिया को प्रेरित और रोमांचित कर देने वाले अरल के धेरू संदेश नए से नए प्रभावशाली तरिकों से कोने कोने तक पहुँचाए जाएं आज व्यक्तिकत विकास उद्योग काफी विस्त्रित हो चुका है, लेकिन आज भी दुनिया भर के लोग सरवाथिक आश्चेरेजनक रहसी को एक ऐसा संदेश मानते हैं, जिसने उनके जीवन को सबसे ज्यादा प्रभावित किया है अर्ल ने अपने जीवन काल के पिछले 32 वर्षों में सरवाथिक आश्चेरेजनक रहसी को बदलते समय के साथ कई बार संशोथित किया इन परिवर्तनों के कारण और इनके बावजूद मेरा विश्वास है कि आप इस मूल रिकॉर्डिंग के एतिहासिक महत्व की सराहना करेंगे जब आप सुनेंगे तब निश्चित तोर पर गौर करेंगे कि ये संदेश आज भी उतना ही सही उतना ही किमती और उतना ही महत्वपूर्ण है जितना कभी उस समय था तो अब मैं आप सबको आमंत्रत करती हूँ कि आप आराम से बैठ जाएं और अर्ल नाइटिंगल के इस मूल रिकॉर्डिंग सर्वाधिक आश्चर जनक रहसे का आनन्द उठाएं मैं आपको बताना चाहूंगा कि इस दुनिया का सबसे आश्चर जनक रहसे क्या है इस बात को अभी बहुत लंबा समय नहीं गुजरा है कि महान चिकटसक और नोबेल पुरसकार विजेता अलबर्ट स्विद्सर से लंदन में एक इंट्रव्यू के दौरान किसी रेपोर्टर ने पूछा डॉक्टर आज आदमी के साथ सबसे गलत बात क्या है बहान डॉक्टर एक पल मौन रहे और फिर उन्होंने कहा कि सिर्फ ये के आदमी सोचता नहीं है और आज मैं भी इसी के बारे में आप से बात करना चाहता हूँ आज हम एक सुनहरे युग में रहे हैं ये वो दौर है जिसके लिए आदमी हजारों वर्षों से सपने देख रहा था और महनत कर रहा था लेकिन जब आज ये दौर हमें उपलब्द हो गया है तो हमने इसे प्रदत मान लिया है यूही उपहार में मिला हुआ लेकिन इसके पीछे छेपे संघर्ष और महनत को हम भूल गए है लेकिन क्या आपको मालूम है कि दरसल होता क्या है चलिए हम ऐसे सौ लोगों को लेते हैं जिन्होंने पचीस वर्ष की उमर में अपने कैरियर की शुरुआत की क्या आपको अनमान है कि 65 वर्ष की उमर तक पहुंचते पहुंचते इनके साथ क्या होगा पचीस की उवर में शुरुआत करते हुए इन सब का विश्वास है कि ये कामयाब होंगे यदि आप इनमें से किसी से भी पूछें कि क्या आप कामयाब होना चाहते हैं तो वो कहेगा नश्यत तोर पर और आपने गोर भी किया होगा कि उसकी आँखों में जीवन के प्रते एक उत्सुकता एक जग्यासा है आँखों में खास तरह की चमक और हावभाव में एक स्पष्ट दृड़ता है और जीवन उसके सामने एक खुबसूरत एक रोचक अभिया होंगे और बाकी 90 टूट चुके होंगे अब जरा एक पल सोचिए सो लोगों में से सिर्फ पांच किसी इस्तर तक पहुँच सके इतने ज्यादा नाकाम क्यों रहे उस चमक उस चंगारी का क्या हुआ जो 25 वर्ष के उमर में उनके भीतर थी वे सपने वे उम्मीदें वे यो होगा और ये है सफलता की परिभाशा सफलता का इर्थ है किसी महान लक्ष को सपष्ट निर्धारित कर उस दिशा में आगे पढ़ना अगर एक आदमी पहले से निर्धारित लक्ष की दिशा में काम कर रहा है और जानता है कि वो कहां जा रहा है और कहां उसे जाना है तो व वो असफल है यानि सफलता निर्धारित लक्ष को समस्ते हुए उस दशा में आगे बढ़ना है। अधिकांश लोग वैसा ही कर रहे हैं जैसा दूसरे कर रहे हैं ये जाने समझे बगएर कि क्यों लगबख साथ वर्ष की उमर से हम पढ़ना शुरू कर देते हैं पचीस के होते होते हम रोजी रोटी कमाना शुरू कर देते हैं साथ ही परिवार की देखभाल भी लेकिन 65 वर् गलत प्रतिशत का अनुकरन कर रहे हैं यानि उन 95 प्रतिशत का जो कामयाप नहीं हुए अब सवाल ये है कि ये लोग इतनी बड़ी संख्या में लोग औरों की नकल क्यों करते हैं इसका उत्तरवे भी नहीं जानते इन लोगों का विश्वास है कि परिस्थितियों ने उनक ये सवाल पूछे गए कि आप काम क्यों करते हैं सुबह सवेरे क्यों उटते हैं बीस में से 19 लोगों के पास इसका कोई कारण नहीं था यदि आप उनसे पूछें तो वे कहेंगे सभी लोग सवेरे उटकर काम पर निकल जाते हैं और यही कारण था कि वे इसे करते थे क्यो उसकी तरफ आगे बढ़ता है ऐसा अदमी कहता है मुझे जीवन में ये बनना है और फिर उस दशा में काम शुरू करता है मैं आपको बताता हूँ कि सफल लोग कौन है वो स्कूल टीचर सफल है जो बच्चों को इसलिए पढ़ा रही है क्योंकि वो यही करना चाहती थी वो आरत अपके जीवन में सफल है जो एक पत्नी और एक मा है क्योंकि वो पत्नी और माही बनना चाहती थी और वो अपनी जब्मदारी अच्छी तरह निभावी रही है वो कौने का गैस अस्टेशन चलाने वाला आदमी सफल है क्योंकि उसने यही पेशा अपनाने का लक्ष नरधारित किया था वो सेल्समेन काम्याब है जो एक टॉप सेल्समेन बनने चाहता है और इसी उद्देशे से अपना व्यवसाई जमाता है हर वो आदमी सफल है जो पहले से अपना सोचा और नरधारित काम काफी सोच विचार कर कर रहा है क्योंकि यह वही काम है जिसे उसने सोच विचार कर करने का फैसला किया था लेकिन 20 में से सिर्फ एक आदमी ही ऐसा कर पाता है और किसी से कोई प्रतिसपर्धा करने की जगे हमें स्वेम अपना कुछ मौलिक स्रिजद और स्थापित करना है लगभग 20 सालों तक मैं उस कुंजी की खोश करता रहा जिससे आदमी के आने वाले कल के बारे में पहले से सब कुछ मनमाफिक निर्धारित किया जा सके क्या इसी कोई कुंजी है? मैं जानना चाहता हूँ जिससे भविश्य के बारे में सब कुछ तै कर दिया जाए और हम पहले से ही उसकी भविश्य बानी कर सके क्या इसी कोई कुंजी है जो आदमी को सफल होने की गारंटी दे सके? काश आदमी इस कुंजी के बारे में जान सके और इसे इस्तेमाल करना जान सके मैं आपको बताओं ऐसी कुंजी उपलब्द है और मैंने इसे पाया भी है क्या आपको कभी इस बात पर हैरत हुई है कि दुनिया में इतने सारे लोग कड़ी महनत और इमानदारी से काम करते हैं लेकिन उन्हें जीवन में कुछ खास हासल नहीं हो पाता जबकि कुछ लोगों को बिना महनत किये ही बहुत कुछ उपलब्द हो जाता है यानि उनके हातों में कोई जादू है जी हाँ आपने कई लोगों को कहते भी सुना होगा वो जिस चीज को भी छू देता है सोना हो जाता है क्या आपने कभी गौर किया है कि एक आदमी जो अपने जीवन में कामयाब हुआ वो हमेशा सफलता के दिशा में ही प्रतन शील रहा जबकि असफल व्यक्ते हमेशा असफलता के दिशा में ही काम करता रहा ऐसा सिर्फ लक्षियों की वज़े से ही हुआ हम मेंसे कुछ लोगों के सामने लक्षे होते हैं और वे उसी दिशा में काम करते हैं जबकि कुछ लोगों के सामने कोई लक्षे ही नहीं होता लक्षे साथ रखने वाले व्यक्टी सभल होते हैं क्योंकि उन्हें मालूम होता है कि किस दिशा में आगे बढ़ना है। एक ऐसे जहाज के बारे में सोचिए जो बंदरगाह से बस चलने ही वाला है अपनी यात्रा के पूरे नक्षे और पूरी योचना के साथ। जहाज के कैप्टिन और चालक दल के सरस्यों को ये अच्छी तरह मालूम है कि इसे कहा जाना है और कितना समय लगेगा। इस जहाज के सामने एक सपष्ट लक्ष है सपष्ट लक्ष और सपष्ट मैप रखने वाला जहाज 10,000 बार अभियान में से 9,999 बार अपने उसी लक्ष पर पहुँचेगा जहां के लिए ये रवाना हुआ था यानि शत प्रतिशत लक्ष पर अब इसी तरह के एक दूसरे जहाज के बारे में सोचिए फर्क सिर्फ इतना है कि इस पर कोई कैप्टन नहीं है और नहीं कोई चालक सरस्य इस जहाज के सामने कोई लक्ष नहीं है कोई उद्देश नहीं है बस इंजन स्टार्ट करके इसे जाने दिया जाता है मैं सोचता हूँ कि आप भी मुझसे सहमत होंगे कि बंदरगाह से निकलने के बाद जहाज या तो डूब जाएगा या तूफान में घर जाएगा या फिर किसी विरान टापू पर बंद हो जाएगा ये किसी स्थान पर पहुंची नहीं सकता क्योंकि इसके सामने ना तो कोई लक्षे है और नहीं इसके साथ कोई मार्ग दर्शन बिल्कुल यही बात मनुष्य पर भी लागू होती है एक सेल्समैन का ही उधारन दीजे आज दुनिया में कोशल सेल्समैन के विवसाय से बढ़कर काम्याबी की उम्मीद किसी और पेशे में नहीं है अगर हमारे सामने लक्षे सपच्ट हों और हम अपने काम में होश्यार हों तो सेलिंग प्रफेशन यानि बिक्री का विवसाय दुनिया का सबसे ज्यादा आमदनी वाला पेशा है आज हर कमपनी को होश्यार से होश्यार सेल्समैन के जरूरत है और वे उसे बढ़ा चढ़ा कर पारिश्च्ट में देने को तयार हैं उनके लिए तरके की असीम संभाबनाए हैं लेकिन आपको ऐसे कुशल लोग कितने मिल पाते हैं किसी ने एक बार कहा भी था कि आज मानव जाती का पूरा ध्यान मजबूत लोगों को फाइदा उठाने से रोकने में नहीं बलकि कमजोर लोगों को नुक्सान उठाने से रोकने में हैं आज अर्थ विवस्था के तुलना एक काफिले से की जा सकती है जिस तरह काफिला उसी गते से आगे बढ़ता है जिससे उसकी सबसे धीमी गते वाली टुकडी भी साथ साथ चल सके ठीक उसी प्रकार आज पूरी अर्थ विवस्था अपनी सबसे कमजोर कड़ी की हिफाज़त में धीमी पड़ गई है इसलिए आज रोजी रोटी कमाना तो काफी आसान हो गया है आज आज एविका के लिए या परिवार चलाने के लिए किसी खास बुद्ध या प्रतिभा क की जरूरत भी नहीं पड़ती आम तोर पर आदमी रोजी रोटी की इसी सुरक्षा की तलाश में रहता है और ये तथा कथित सुरक्षा हमें उपलब्द भी है लेकिन ये फैसला हमें करना है कि सीमा रेखा से कितनी उचाई का लक्ष हम अपने लिए निरधारित करना चाहत क्यों चाहते है चलिए अब हम दुनिया के सबसे आश्चयरजनक रहसे पर यानी जो कहानी मैं आपको सुनाना चाहता हूं उस पर वापस चलें जीवन में पश्द लक्ष रखने वाले लोग कियो सफल होते हैं और लक्ष वहीन लोग क्यों असफल हो जाते हैं चलिए कुछ मैं आपसे कहने जा रहा हूँ अगर आप उसे पूरी तरह समझ लें तो आपका जीवन ऐसा नहीं रहेगा जो आज है आपको अचानक वो स्वभाग्य मिल जाएगा जो अरसे से आपको लुभाता रहा है आप जो कुछ भी चाहते हैं वो सब आपके समक्ष साकार हो जाएंगी सफलता और असफलता की कुझी क्या है मैं आपको बतलाता हूँ हम जैसा सोचते हैं वैसा ही बनते हैं मुझे एक बार फिर दोराने दीजिए हम जैसा सोचते हैं वैसा ही बनते हैं पूरे इतिहास में जो भी महान बुद्धिमान लोग हुए हैं चाहे वे उनके विचारों में कई मुद्दों को लेकर मतभेद रहा है लेकिन एक मात्र इसी मुद्दे पर वे पूरी तरह सहमत रहे हैं। और अगर द्रड इच्छा शक्ते हो तो इसकी राह में कोई अड़चर नहीं टिक सकती। चला जाएगा कि वांचित चीजें वास्तों में यथार्त बन दरसल हमारी सोच, हमारी आदितों और भावनाओं से इस कदर गुथ जाती हैं कि हमारा विश्वास साकार हो जाता है। विलियम जेम्स ने ये भी कहा था कि यदि आप किसी परिणाम विशेश के बारे में काफी ज्यादा सोचें तो आप नश्चत तोर पर उसे हासल भी कर लेंगे। अगर आप अमीर बनने की इच्छा रखते हैं तो आप नश्चत तोर पर अमीर बन जाएंगे। यदि आप विद्वान बनना चाहते हैं तो विद्वान बनेंगे। इसी प्रकार यदि आप भला बनना चाहते हैं तो नश्चत तोर पर भले बन जाएंगे। आपको सिर्फ ये करना है कि वस्तो विशेश या लक्ष के लिए वास्तवे कि च्छाशक के विक्सित करें और उस दोरान एक मात्र वही लक्ष आपके सामने हो ऐसा नहो कि एक ही समय सैक्णों अलग-अलग चीज़ों पर आपका ध्यान बटके आपको बाइबल का वो कथन याद होगा कि जो विश्वास करता है उसके लिए सब कुछ संभव है डॉक्षर नॉर्मन विंसिन पेले ने कहा है कि पूरी स्रिष्टि के महानतम नियमों में से ये एक है कि अगर आपकी सोच नकारात्मक हो तो नकारात्मक परिणाम ही आपके सामने आएंगे और यदि आप सकारात्मक सोचें तो जो भी आप करेंगे उसका नतीजा भी सकारात्मक होगा ये एक साधारन सी वास्तविक्ता है जो सम्रिध्धी और सफलता के इस आश्चे रिजनक नियम का आधार है केवल चार शब्दों में कहा जाए तो विश्वास करो सफलता पाओ विलियम सेक्सपीर ने इसे इस तरह कहा है कि हमारी शंकाएं इतनी विश्वास घाधनी है को दोश देते हैं लेकिन मैं परिस्थितियों में विश्वास नहीं करता इस दुनिया में काम्याबी हासल करने वाले लोग वे लोग हैं जिन्होंने काम की शुरुआत की और अपनी मन्चाही परिस्थितियां खुद बनाई ये वास्तविक्ता कितनी सुखत है और जिस किसी ने भी इस पर विश्वास किया है उसने सफलता हासल की है हम वही बनते हैं जिसके बारे में हम सोचते हैं इसलिए अगर हम किसी ठोस और सार्थक लक्ष के बारे में सोचें तो हम जरूर इसे हासल भी कर लेंगे दूसरी और वो आदमी जिसके सामने कोई लक्ष नहीं है जिसे नहीं मालूं कि उसे कहां जाना है और जो इसी वज़े से संशय, भय, चिंता और परिशानियों में घिरा है वो वैसा ही हो जाएगा जैसा कि वो सोच रहा है और अगर ऐसा है कि वो किसी भी चीज़ के बारे में नहीं सोच रहा है तो वो आदमी कुछ भी नहीं बन पाएगा आईए, अब ये समझें कि ये सारा कुछ कैसे काम करता है, क्यों हम वैसा ही बन जाते हैं जैसा कि हम सोचते हैं मैं आपको बताता हूँ कि ये सारा कुछ क्यों और कैसे होता है कल्पना कीजिए कि एक किसान के पास थोड़ी जमीन है जमीन बड़ी अच्छी और उपजाओ है जमीन में क्या बोया जाए ये फैसला पूरी तरह किसान का है वो जो चाहे बोय जमीन को इससे कोई मतलब नहीं है ये ध्यान दीजिए कि मनुष्य का मन भी जमीन के ही समान है बलकि हम मानव मन की तुलना में ही जमीन का उधारन दे रहे हैं जमीन की ही तरह मन को भी इस बात से कोई मतलब नहीं है कि आप उसमें कैसे विचार बोते हैं बस जो कुछ भी इसमें बोया जाएगा वो उसी की फसल आपको वापस लोटाएगा। यही वास्तविक्ता लागू होती है सकारात्मक और नकारात्मक विचारों के साथ। यदि आप सकारात्मक विचार बोएंगे तो काम्याबी की फसल काटेंगे और यदि नकारात्मक पीजों को बो देता है वो उन स्थानों पर पानी देता है और उनकी देखभाल करता है अब जमीन जो कुछ बोया गया है उसे वापस लोटाती है दोनों पौधे उकते हैं एक अन्नका और दूसरा जहरीला बाइबल में कहा भी गया है आप जैसा बोईंगे वैसा ही काटें के याद रखिए कि जमीन को इस बात से मतलब नहीं है कि वो अन्न लोटा रही है या जहर अब मानों मस्तिश के जमीन से कहीं ज्यारा भरोसे मंध है कहीं ज्यारा उरवर और कहीं ज्यारा चमतकारी लेकिन ये जमीन के सद्धान्त पर ही काम करता है ये भी इस बात की चिंता न है हो या चिंता हो कुछ भी हो बस जो भी हम इसमें डालेंगे वही यह हमें वापस लोटाएगा आपको मालूम है कि मानो मस्तिश्क आज इस धर्ती पर एक मात्र अंतिम महादेश है जिसका आज तक अन्वेशन नहीं हुआ है इसमें हमारी कल्पने से भी परे सुक भरी पड़ी है यदि हम सकारात्मक विचार डालें तो ये भारी सभलता और सुक सम्रिद्ध हमें वापस लोटाएगा आप कह सकते हैं कि यदि ये सही है तो लोग अपने मस्तिश्क का अधिक इस्तेमाल क्यों नहीं करते लोगों के पास इसका भी जवाब है हमारा मस्तिश में इसकी विपरीत बात ही सही होती है आग जो भी चीज़ें हमारे जीवन में वास्ताओं में महत्वूण हैं वे हमें निशल्क मिली हुई है और जिन चीज़ों के लिए हम पैसे खर्चते हैं, वे इनके मुकाबले काफी हलकी हैं, स्तरहीन और उन्हें किसी भी चीज से बदला जा सकता है, लेकिन प्रकृति की ओर से निशलक मिली चीजें कभी बदली नहीं जा सकती, और दूसरी बात ये, कि मानव मन की शक्तियों का भरपूर उपयोग नहीं हुआ है, मन ने ये साबित कर दिया है, कि हम में से अधिकांच लोग अपनी ख्षमता का दस प्रतिशत ही इस्तेमाल करते हैं, हमारी शेश ख्षमता यूही अंचोई रह जाती है, अब आप फैसला कीजिए कि आपको क्या करना है, अपना लक्षे अपने मस्तश के रूपी जमीन में बो अपने दिलो दिमाग में कर लें, जतन से एकागर चित होकर इसकी देख भाल करें, लक्षे की दिशा में आगे बढ़ें, कारिशील रहें, और एक दिन आपका सपना हकीकत में बदल जाएगा, कोई सवाल ही नहीं है कैसा ना हो, आप समझ लीजिए कि ये प्रकृति के अन् नियम हमेशा सही होते हैं, हमेशा कान करते हैं, आप भी बिलकुल सकारात्मक दिशा में अपने लक्षे के बारे में सोचिए, हमेशा जागी आँखों से सपना देखिए, कि आपने अपना लक्षे हासिल कर दिया है, उन कामों के बारे में सोचिए, और खुद को उन्हें कर पानी की दिशा में इतनी काम्याबी हासिल करनी है लेकिन इसके बावजूद लोग समस्याओं से जूजने में तनाव गरस्त हो रहे हैं और खुद को असमाइक मौत की तरफ धकेल रहे हैं ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि उन्होंने महान प्राकृतिक नियमों को अपनाना नह ही सीखा जो हमारे लिए बेहत कारगर और लाबकारी है क्रिपया अप साइट भी सुनिये हमारे सोचने विचारने के तरीके में ही ये चमतकार छुपा है दरसल हर व्यक्ति अपनी समस्त सोच का ही योगफल होता है वो स्वीकार करे या न करे लेकिन वो आज जहां जिस स्थ प्रतिफल मिलने वाला है क्योंकि आज कल यागले महीने यागले वर्ष हमारी सोच की जो दिशा रहेगी उसी से हमारा भविश या हमारा जीवन निर्धारे धोका आपका मन मस्तश कही आपके संपून व्यक्तित्व और जीवन को निर्धर्षित करता है मुझे याद है एक बार में कहीं जा रहा था रास्ते में सुलक के नारे मैंने एक भारी भरकम मशीन को भीशन आवास के साथ काम करते देखा मशीन एक बार में करीब 20 टन मिट्टी उठा रही थी और एक छोटा सा आदमी पहिया हातों में थामे मशीन को निर्देशित कर रहा था एकदम से मुझे लगा कि इस मशीन की तुलना मानव मस्तशक से की जा सकती है और विशाल उर्जा के स्रोत इस मस्तशक रूपी मशीन का नियंतरन हमारे अपने हातों में है क्या आप हात पर हात धरे बैठे रहेंगे और इस शक्तशाली मशीन को इसी के भरों से छोड़कर किसी खड़ में गिर जाने देंगे या आप दोनों हात मजबूती से इसके वील पर जमाए रखेंगे और इसकी ताकत किसी खास उद्देश के लिए लगाएंगे ये दोनों विकल्प आपके उपर हैं क्योंकि आप ड्राइविंग सीट पर बैठे हैं और मशीन का नियंद्रन आपके हातों में है अब देखाना आपने कि हमें सफलता प्रदान करने वाला नियम भी एक दोधारी तलवार की तरह है हमें अपनी सोच अपने विचारों पर नियंद्रन रखना चाहिए विचारों का ये नियम जहां एक और आदमी को सफलता सुक और सम्रिद्ध की और ले जाता है उसे जीवन में वे खुशियां उपलब्ध कराता है जिनका उसने अपने और अपने परिवार के लिए कभी सपना देखा था वहीं दूसरी और यही नियम उसे गटर में भी धखेल सकता है सब कुछ इस बात पर निर्भर करता है कि मनुशे किस तरह इस नियम का इस्तिमाल करता है यही है दुनिया का सबसे आश्यर जनक रहसे अब सवाल यह है कि मैं इसे आश्यर जनक क्यों कहूं और रहसे भी क्यों कहूं वास्तों में ये कोई रहसे तो बिलकुल नहीं है पहले पहल किसी बुद्धिमान व्यक्ति ने इस प्राकरतिक नियम की सच्चाई प्रमानित की थी और बात में पूरी बाइबल में बार बार इसका जिक्र हुआ है लेकिन बहुत थोड़े लोगों ने इसे समझा और सीखा है यही कारण है कि ये लोगों के लिए आश्चर जनक है और इसी वज़े से ये रहसे भी बना रहा है मेरा विश्वास है कि यदि आप अपने शहर की गलियों में जाएं और एक एक कर हर व्यक्ति से पूछें के सभलता का रहसे क्या है तो आपको महीने भर की कोशिश के बाद ऐसा एक भी आदमी नहीं मिलेगा जो आपको ये बता सके आज जो कुछ हमने जाना है वो हमारे लिए वास्ताओं में अत्कंत मुलेवान है यदि हमेंसे समझ कर इसे जीवन में लागू भी कर सके ये ने सिर्फ हमारे लिए बलके हमसे जुड़े और हमारे आसपास के हर व्यक्ति के लिए महत्तपून है जीवन को नीरस और उबाओ नहीं बलके एक उतेजना पून अभियान होना चाहिए आदमी को अपनी जंदगी पूरी जंदा दली से भरपूर जीनी चाहिए उसे सुबे सबेरे नीन तूटने पर खुश होना चाहिए उसे अपना मन पसंद व्यवसाए करना चाहिए क्योंकि वो इसे बहतर ढंग से करता है एक बार मैंने एक दैनिक के संपारक का व्याख्यान सुना था उन्होंने अंत में जो कुछ कहा उसे मैं कभी भूला नहीं पाया उन्होंने कुछ इस तरह कहा था कि अपने व्यवसाए में मैंने कई बातें जानी एक तो ये कि लोग मूल रूप से भले होते हैं और ये भी के हम सभी कहीं से आए हैं और हमें कहीं जाना है इसलिए इस धर्ती पर बीच का समय हमें एक रोमांचक अभियान की तरह बिताना है स्ष्ष्ट के रचाईता ने कहीं पहुँचने के लिए कोई सीड़ी नहीं बनाई है लेकिन उस महान शिक्षक ने उस रचाईता ने समय समय पर इस रहसे का उधगाटन किया है कि तुम जैसा विश्वास करोगे वो तुम्हारे समक्ष सत्य बन कर अवतरित होगा मैं आपको परीक्षा का एक मौका देना चाहता हूँ ये परीक्षा 30 दिनों तक चलेगी यदि आपने अच्छी परीक्षा दी तो ये आपके जीवन को बहतर से बहतर रूप में पूरी तरह बदल देगी सत्रवी शताब्दी में वापस लोटें जब महान वैज्ञानिक सर आईजक न्यूटन ने हमें भावतिकी के कुछ नियम बतलाए थे जो मनुष्य पर भी उतनी ही सच्चाई से लागू होते हैं जितनी की स्रिश्टी की अन्य वस्तूँआं पर इन नियमों में से एक है कि प्रतेक्रिया की बिल्कुल समान और विपरीत प्रतेक्रिया होती है यदि हम अपने आप पर इसे लागू करें तो इसका मतलब है कि हम मूले चुकाए बिना कुछ भी हासिल नहीं कर सकते तीस दिनों के आपके प्रयोग का नतीजा बिल्कुल उसी अनुपात में होका जिस अनुपात में आपने प्रयास किया होका एक डॉक्टर बनने के लिए आपको कई वर्षों तक कटिन परिश्चम और अध्धिन करने का मूले चुकाना होका उसी तरह औरों को समझाने या सहमत कराने में या बिकरी के व्यवसाई में भी हमारी सफलता इस बात पर निर्भर करेगी कि चीजों को बेच सकने की या विचारों को दूसरों तक पहुंचाने की या स्वीकरित करानी की भी हमारी क्षमता कितनी है लेकिन औरों को बेहतर जीवन पाने का तरीका समझाने में हमारी सफलता इस बात पर निर्भर करती है कि हम अपने प्रयास में कितना मूले चुकाते हैं और हमें ये मूले चुकाने को तैयार भी रहना चाहिए अब सवाल है कि ये मूले है क्या? इसमें कई बाते हैं पहली तो ये कि हमें बाउधिक रूप से और भावनात्मक रूप से ये समझ लेना चाहिए कि हम जैसा सोचते हैं बिल्कुल वैसा ही बनते भी हैं इसलिए अपने जीवन को नियंतरत करने के लिए हमें अपने विचारों को नियंतरत करना होगा यानि हमें अच्छी तरह समझ लेना होगा कि जैसा हम बोएंगे वैसा ही काटेंगे दूसरी बात हमें अपने मन से सभी अडचनों और बेडियों को काट फेकना होगा और ये सोचकर काम को अधिकतम आगे बढ़ाना होगा कि यही काम हमारे लिए दैवी रूप से निरधारित है यानि ये समझना होगा कि सभी सीमा रेखाएं हमारी खुद की बनाई हुई हैं और हमारे सामने कल्पना से भी बढ़कर अवसर मौचूद है अर्थात हमें तमाम संकीरनताओं से और पूरवा ग्रहों से उपर उठना होगा तीसरी बात अपनी समस्या पर सकारात्मक रूप से सोचने के लिए खुद को प्रिरित करने में पूरी क्षमता और साहस का इस्तेमाल करना होगा और साथ ही अपने लिए एक निश्चित और स्पष्ट लक्षे दिर्धारित करने के दिये भी अपने मस्तिश को लक्षे के बारे में सभी संभव कोणों से विचार करने का अवसर देना होगा अपनी कल्पना को खुली छूट देनी होगी कि वो हर संभावित समाधान की परक कर सके ये विश्वास करने से इंकार करना होगा कि लक्षे प्राप्ति के मार्ग में कभी कोई परिस्थिते आपको हरा भी सकती है जब आपको लक्षे की ओर ले जाने वाला मार्ग स्पस्ट दिखे तो बिलकुल ततपरता से फैसला लेते हुए काम करना होगा और अपने आपको लगातार इस तत्थे से अवगत कराते रहना होगा कि आप अपनी उपलब्धियों के खेतर के बीच और बीच खड़े हैं और चौती बात कि आप जो कुछ भी कमाएं उसका दस प्रत्रशत नश्चित रूप से बचाएं ये हमेशा याद रखें कि आपका व्यवसाय चाहे जैसा भी है यदि आप मूली चुकाने को तयार हैं तो उसमें अनंत सम्भावनाएं भरी पड़ी हैं आईए हम उन महत्वपूर्ण बिंदूओं को दोहरालें जो एक खुबसूरत जीवन बिताने के मूली के तौर पर हमें चुकाना है पहला हम वैसा ही बनेंगे जैसा हम सोचते हैं दूसरा कल्पना शब्द का महत्व समझें और अपने मस्तिश को उची उड़ान भरने दें तीसरी बात साहस हर दिन अपने लक्षे पर एकागर चित्त हूँ और चौथी बात जो भी कमाएं उसका दस प्रतिशत बचाएं साथ ही ये भी याद रखें कि कोई भी विचार तब तक वियर्थ है जब तक हम उसे कार्यान वित नहीं करते हैं और अब मैं तीस दिनों के परीक्षण को समझाने की कोशिश करूँगा अपने दिमाग में ये सपश्ट कर लें कि इस परीक्षण में आप कुछ भी खोने नहीं जा रहे हैं बलकि मुम्किन है कि आप सब कुछ पा सकते हैं दो बाते हम सब पर लागू होती हैं हम सब कुछ न कुछ चाहते हैं और हम सब किसी न किसी चीज से भैभीत रहते हैं मैं चाहूंगा कि आप एक कार्ट पर लिखें कि वो क्या चीज है जिसे आप सबसे ज़्यादा चाहते हैं हो सकता है कि ये रुपिया पैसा हो आप अपनी आमदनी दोगुनी करना चाहते हो या एक खास परिमाण में रुपिया कमाना चाहते हूं हो सकता है कि आप एक खुबसूरत मकान चाहते हूं या अपने व्यवसाय में एक काम्याबी चाहते हूं या फिर जीवन में एक खास मकाम की तमना हो आपको या फिर परिवार में ज्यादा तालमेल और एकता किया भिलाशा हो हम सब कुछ न कुछ की तमन्ना जरूर रखते हैं आप अपने कार्ड पर स्पष्ट लिखिए कि आपकी कामना क्या है ये निश्यत कर लीजिए कि यही आपका एक मात्र और स्पष्ट लक्ष है आप अपना ये कार्ड किसी और को मत दिखाईए बलकि उसे अपने पास रखिए ताकि आप दिन भर में कई बारे से देख सकें इस पर लिखे गए लक्षे के बारे में हर सुबह नीन से जागने पर प्रफुलित और शांत चित्त से सोचिए दिन भर में जितनी बार मौका मिले इस कार्ड को देखिए और रात में सोने जाने से पहले भी देखिए कार्ड को देखते समय ये बात याद रखें कि आप वैसे ही बनते हैं जैसा आप सोचते हैं और चूंकि अभी आप अपने लक्ष के बारे में सोच रहे हैं इसलिए ये समझे के बहुत जल्दी ही आप इस लक्ष को हासिल कर लेंगे दरसल जिस पल आपने अपने इच्छा कार्ट पर लिखी और उसके बारे में सोचना शुरू किया उसी पल से वो लक्ष आपका हो किया जब आप काम से बाहर निकलते हैं तो आसपास फैली प्रचुरता की और देखिए इस तरह की प्रचुरता पर आपका भी उतना ही अधिकार है जितना औरों का है यदि आप चाहें और प्रयत्न करें तो ये प्रचुरता आपकी हो सकती है अब हम थोड़े मुश्किल हिस्से की तरफ आते हैं मुश्किल इसलिए कि इसके अनुसार आपको कुछ नई आदतें विक्सित करनी होगी और नई आदतें आसानी से नहीं बनती हैं लेकिन अगर एक बार पढ़ जाएं तो फिर जीवन भर आपके साथ बनी रहती हैं जिस चीज से भी आपको भै लगता हो उसके बारे में सोचना बंग कर दीजिए हर बार जब कोई भयानक और नकारात्मक विचार आपके मन में आए तो उसकी जगे पर अपने सकारात्मक और महतपून लक्षे का विचार उसकी सजीव कलपना मन में ले आईए इस दोरान ऐसा समय भी आएगा जब आपको लगेगा कि ये प्रयास छोड़ दिया जाए क्योंकि आदमी के लिए सकारात्मक सोचने के अपेक्षा नकारात्मक सोचना ज्यादा आसान होता है और यही वज़े है कि सिर्फ प्रत्रशत लोग ही काम्याब हो पाते हैं आपकी कोशिश होनी चाहिए कि आप इसी प्रत्रशत वाले वर्ग में अपनी जगए बनाए इन 30 दिनों के लिए आपके मस्तिश का नियंतरन पूरी तरह आपके हाथों में होना चाहिए इस दोरान दिमाग को वही सोचना होगा जिसकी अनुमती आप दें 30 दिनों की इस परीक्षन अवदी के दोरान हर दिन आप उससे भी ज्यादा काम करें जितना आपको करना है इसके अलावा एक उत्साही सकारात्मक रुख बनाये रखने के लिए पहले से भी ज्यादा कोशिश करें ये सारा कुछ ये ध्यान रखते हुए करें कि जीवन में आपको उसी अनुपात में कुछ मिलेगा जिस अनुपात में आप लगाएंगे जिस ख्षण आप किसी लक्ष की दिशा में काम करने का फैसला करते हैं उसी ख्षण आप एक सफल गर्टी बढ़ जाते हैं क्योंकि आप उसी ख्षण ऐसे सफल लोगों की ख्षणी में आ जाते हैं जिन्हें मालूम है कि वे किधर जा रहे हैं इसका मतलब है कि लक्ष निर्धारित करने के साथ ही आप प्लत्यक सौ में से हीर्ष के पंच लोगों में आके लक्ष किस तरह हासल किया जाए इस चिंता में अपने आपको बहुत ज्यादा मत उल जाईए इसे पूरी तरह उस शक्ते पर छोड़ दीजिए जो आप से ज्यादा समर्थ है आपको सिर्फ ये मालूम करना है कि आप किधर जा रहे हैं किस दिशा में जा रहे हैं बाकी के सारे प्रशने जैसे जैसे सामने आएंगे उनका जवाब भी खुद बखुद मिलता जाएका आप धर्मो पदेश के ये शब्द याद रखिए और उन्हें परीक्षन के दौरान हर दिन अपने सामने रखिए प्रशने पूछो और उसका जवाब तुम्हें प्राप्त होगा खोजो और तुम उसे पा लोगे दस तक दो तुम्हारे लिए द्वार खुलेगा क्योंकि हर वो व्यक्ति जो जिग्यासा रखता है उत्तर पाता है जो ढूड़ता है उसे प्राप्त होता है और जो दस्तक देता है उसके लिए द्वार खुलता है ये शब्द जितने सहज हैं उतने ही चमतकारी भी दरसल ये से धन्त इतना सरल है कि हमारे कटिन शब्दों में उलजकर इसे समझना शायद ज्यादा मुश्किल होगा बस आप के लिए जरूरी है कि इन 30 दिनों के दौरान आपके सामने इस पश्च लक्षे हो और उसे पूरा करने का विश्वास भी चाहे आप किसी भी पेशे से जुड़े हो इन 30 दिनों के दौरान अपना सर्वोत्तम प्रदर्शन करें जैसा अब तक आपने पहले कभी नहीं किया हर दिन अपना लक्षे अपने सामने रखें उसके बाइद जीवन का जो नया पहलू आपके सामने होगा उस पर आपको खुदाश्यर होगा प्रसिद संपादिका और लेखिका डरोथी ब्रैंड ने अपने लिए इस राज को ढून दिकाला अपनी पुस्तक वेक अप एंड लिव में इस बारे में उन्होंने लिखा है उनका पूरा चिंतन मनन और दर्शन जैसे इन शब्दों में समा गिया है इस तरह काम करो मानों असफल होना संबब है दरोथी ने अपनी परीक्षण अवधी, पूरी इमानदारी और विश्वास से पूरी की और अश्यर जनक सफलता ने उनके पूरे जीवन में बदला ला दिया अब आप तीज दिनों तक अपना परीक्षण करें लेकिन तब तक परीक्षण शुरू ना करें जब तक आप इससे जुड़े रहने के लिए खुद को पूरी तरह तयार न कर लें आप पाएंगे कि दृड़ लगन शील होने की वज़े से आप में विश्वास भी जलक रहा है कहा जा सकता है कि दृड़ लगन विश्वास का ही दूसरा नाम है यदि आपको विश्वास नहीं है तो आप कभी भी लगन से काम नहीं कर सकते यदि 30 दिनों के परीक्षण के दौरान आप असफल हो जाएं यानि नकारात्मक विचारों से पराजित हो जाएं तो फिर से शुरुवात करें धीरे धीरे आपकी नई आदत बन जाएगी और आप अपने आपको उन गिने चुने लोगों में पाएंगे जिनके सामने कुछ भी असंफ़फ नहीं है आप अपने कार्ड को मत भूलें जब आप जीने का ये नया धंग शुरू करते हैं तो ये कार्ड आपके लिए नहायद जरूरी है इसकी एक तरफ आप अपना लक्षे लिखें जो भी आपका लक्षे हो और दूसी तरफ धर्मो पदेश की ये पंक्तियां लिखें के संपन्द नहीं हो सका है ये ध्यान रखें कि परीक्षन अवदी के तीस दिनों के दौरान आपकी प्रेरना अपने हीर्श बिंदो पर रहे सबसे बड़ी बात कि आप चिंता बिलकुल ना करें क्योंकि चिंता भे को जन्म देती है और भे जीवन को तूर देता है याद रखें कि आपको अपना लक्ष अपने सामने बिलकुल स्पच्ट रखना है बाकी सारी चीजें खुद बखुद तय होती चली जाएंगी ये भी ध्यान रखें कि आप हमेशा शांत और प्रसन नचित बने रहें किसी भी छोटी मोटी बात को इजाज़त ना दें कि वो आपको परिशान या खिन न करें और मार्क से हटा दे हो सकता है कि परीक्षन को कठन जान कर कोई कहे कि मैं इसकी चिंता क्यों करूं देखिए जीवन में कोई भी असफल होना नहीं चाहता कोई भी अधकचरा रहना नहीं चाहता कोई नहीं चाहता कि जीवन चिंता भय और निराशा से भरा हो इसलिए आपको हमेशा याद रखना है कि आप जो बोएंगे वही काटेंगे अगर आप नकारात्मक विचारों की फसल बोते हैं तो आप नकारात्मक सोच से भी भरे रहेंगे और यदि सकारात्मक विचार बोते हैं तो आपका जीवन प्रसंद रिचित सफल और सकारात्मक बने का और अब एक बात और अक्सर ऐसी प्रविती देखी जाती है कि सुनी गई बातें धीरे धीरे भूलने लगती हैं इसलिए इस रिकॉर्ड को बीच बीच में बजा कर अपने आपको याद दिलाते नहें कि नई आदत विक्सित करने के लिए आपको क्या करना है नियम इत अंतराल पर अपने पूरे परिवार के साथ बैठ कर इसे सुने आपको ऐसे बहुत सारे मिलेंगे जिनका कहना होगा कि वे इस नियम को जाने समझें सीखे बिना ही पैसा कमाना चाहते हैं ये वैसे लोग हैं जो बिना कोई परिश्रम किये बिना कोई कीमत चुकाए मुफ्त में ही बहुत कुछ पाना चाहते हैं और ऐसे लोग जीवन में असफल रहते हैं यहां जायज और सार्थक ढंग से पैसा कमाने का सर्वोत्तम तरीका है कि लोगों को उपयोगी और आवश्यक वस्तुएं तथा सेवाएं उपलब्द कराई जाएं हम अपने उत्पाद और सेवाओं का विन में ही लोगों को पैसों से करते हैं इसलिए प्रामानिक नियम के अनुसार हमें उसी अनुपात में आर्थिक लाब हासिल होगा जिस अनुपात में हम लोगों की सेवा करेंगे सफलता कभी भी पैसा कमाने का परिणाम नहीं है बलकि इसके विपरीट सफलता के परिणाम स्वरूप ही हम पैसा कमा पाते हैं और सफलता हमें उसी अनुपात में हासिल होगी जिस अनुपात में हम परिश्यम करेंगे लोगों को अपनी सेवाईं उपलब्द कराएंगे अधिकांश लोग इस नियम को उल्टा समझते हैं उनका मानना होता है कि अगर आप भरपूर पैसा कमा रहे हैं तो आप सफल हैं जबकि सच्चा ये है कि आप पैसा तभी कमा सकते हैं जब पहले आप सफलता परात कर लें अन्य था उस आदमी की कहानी का उधारन ही बनेगा जो अंगीठी के पास बैठ गया और कहने लगा कि पहले मुझे आँच दो तब मैं लकणिया डालूगा आप क्या मानते हैं आज दुनिया में कितने लोगों का जीवन के प्रति ऐसा रवय्या होगा उनकी संख्या करोडो अरुबों में होकी जबकि हमें समझना चाहिए कि पहले इधन डालने पर ही आग मिले की ठीक इसी तरह हमें पहले अपने सेवा कार्यों पर ध्यान देना चाहिए और तब पैसों की उम्मीद करनी चाहिए अपने आपको कभी पैसों से मत जोड़ें बलकि परिश्यम, कारे सेवा, सपनों और उन्हें साकार करनी की इच्छा से जोड़ें आप ऐसा करके देखें और फिर देखिए कि आपके पास कितनी प्रचुर संपत्य और सम्रिद्धी आती है सम्रिद्धी भी परस्पर विनिमय के नियम पर ही आधारित है कोई भी व्यक्ति जो सम्रिद्धी के लिए परिश्रम और योगदान करता है वो स्वयम को सम्रिद्ध बनाता है कभी कभी ऐसा हो सकता है कि परिणाम आपको उन लोगों से न मिले जिनकी आप सेवा कर रहे हैं बलकि किसी और जगह से मिले, क्योंकि ऐसा नियम है, प्रतिक्रिया की समान और विपरीत प्रतिक्रिया होती है तीस दिन की परीक्षण अवदी से एक एक दिन करके गुजरते हुए हमेशा ध्यान में रखिए कि आपकी सफलता हमेशा उस सेवा के परिमान और गुणवत्ता से मापी जाएगी जो आपने लोगों को उपलब्ध कराई है और पैसा सिर्फ इस सेवा को मापने का एक पैमाना है कोई भी व्यक्ति तब तक संब्रद नहीं बन सकता जब तक वो औरों को संब्रद ना करे इस नियम में कोई अपवाद नहीं है एक बार यदि ये नियम अच्छी तरह समझ लिया जाए तो कोई भी विचारवान व्यक्ति अपना भागय स्वेम बतला सकता है यदि वो और अधिक चाहता है तो उसे लोगों को और अधिक सेवा उपलब्द करानी होगी और यदि वो और कम की चाहत रखता है तो उसे सेवा के परिमान में भी कमी करनी होगी यही वो मूले है जिसे आपको अपनी इच्छा और जरूरतों के लिए चुकाना होगा यदि आप सोचते हैं कि आप औरों को दरकिनार कर स्वेम को सम्रिद कर लेंगे तो ये आपकी भूल है इससे आप स्वेम को ही दरकिनार कर लेंगे ये बिलकुल सांस लेने और छोड़ने की तरह जास सच है कि आप जितना कुछ देंगे उतना ही आपको वापस मिलेगा आप इस नियम को पलट सकते हैं ऐसा कभी भूल कर भी मत सोचिएगा क्योंकि ये असंभव है एक जाने माने मनों चिकित सकने सफलता पाने के लिए छे सूत्री उपाय बताएं हैं पहला एक निश्चित लक्ष निर्धारित करें दूसरा अपने को कम आकने वाली नकारात्मक सोच को त्याग दें तीसरा उन सभी कारणों पर विचार करना बंद कर दें जो आशंका जतलाते हैं कि आप सफल नहीं हो सकते इसके स्थान पर उन कारणों के बारे में सोचें जो आपको सफल होने का विश्वास दिलाते हैं अगर नकारात्मक विचार ही आप पर हावी हैं तो अपने बच्पन के दिनों तक पीछे लोड़ कर उन कारणों को ढून निकालने की कोशिश करें जिनकी वज़े से पहले पहल ये बात आपके मन में बैठ गई कि आप सफल नहीं हो सकते किसी ऐसे व्यक्ति का वरनन लिखकर जिसे आप आदर्श रूप में अपनाना चाहते हैं अपने विशय में अपनी धारणा को बदलें आपने जिस आदर्श सफल व्यक्ति का अनुसरन करने का फैसला किया है उसकी जगह पर स्वेम को रख कर सोचें और उसका अभिनय करें मानव सब्विता के ग्याद इतिहास की शुरुआत से ही विशय शक्ये लोगों ने जो कुछ कहा है उसको अपनाने की कोशिश करें आप जैसा बनना चाहते हैं वैसा बनने की खीमत चुकाएं ये काम निश्चित रूप से उतना मुश्किल नहीं है जितना कि एक असफल नाकाम व्यक्ति के रूप में जीवन चीना तीज दिनों का परीक्षन पूरा करें इसे दोहराएं और फिर दोहराएं हर बार ये आदतें आपके भीतर आत्मसाथ होती जाएंगी ज्यादा से ज्यादा और एक दिन ऐसा भी आएगा जब आप आश्चेर करेंगे कि आप किसी और धंग से कैसे जीवन व्यतीत कर रहे थे इस नए धंग से जीवन चीएं और प्रचुरता का द्वार आपके समक्ष खुल जाएगा और चारों और से सुक्सम्रद्ध की ऐसी वर्षा होगी जिसके पारे में कभी आपने सपने में भी नहीं सोचा होगा पैसा भरपूर मिलेगा लेकिन इससे भी ज्यादा महत्वपून है कि आपको शान्ती मिले और ये नियम अपना कर आप उन किने चुने लोगों में शामिल हो जाएंगे जो शान्त आनंद पूर्ण और सफल जीवन व्यतीत कर रहे हैं आज से ही आरंब कीजिए याद रखिए खोने के लिए आपके पास कुछ नहीं है जबकि पाने के लिए एक बिलकुल नया जीवन आपके सम्मुक है